हेलो नमस्कार दोस्तों, how to analyse divisional chart series में अब आज हम आगे बढ़ेंगे और प्रीवियस क्लास में मैंने नाड़ी के बेस पर किस तरीके से हम navamsha को देखते हैं उसके बारे में बात की थी। आज इसमें हम फर्दर बात करेंगे, उसी नाड़ी टेक्निक को हम आगे बढ़ाएंगे और आज मेथड नंबर टू की बात करेंगे। मेथड नंबर टू के अंदर हमें क्या करना है, इसका जो स्टेप वन है इसके अंदर हम काउंट करेंगे from sign occupied by planet in birth chart to sign occupied by planet in navamsa chart. मतलब आप किसी भी प्लेनेट को देखना चाहते हैं तो हम देखेंगे कि वो किस राशि के अंदर birth chart के अंदर है, डी वन जिसे बोलते हैं, और फिर हम उसे देखेंगे कि वो navamsha में किस राशि के अंदर गया है। अब एग्जाम्पल के लिए हम ले लेते हैं कि सपोज जुपिटर आपका birth chart के अंदर कैंसर साइन के अंदर है और navamsha में वो एक्वेरियस मींस इलेवन साइन में चला गया, तो हम काउंट करेंगे तो वो अपने आप से आठवें भाव में चला गया है। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर बताता हूं, देखिए ये मैंने एक पर्टिकुलर कुंडली ली हुई है, इसके अंदर जुपिटर को आप, ये जन्म कुंडली है और यहाँ पर ये नवांश कुंडली है। जन्म कुंडली में जुपिटर यहाँ पर फोर्थ साइन में है, कैंसर साइन में, और उसको मैं जब नवांश में देखता हूं तो वो इलेवन साइन में यहाँ पर जुपिटर दिखाई दे रहा है। तो मैं इसको काउंट करूंगा कि वो अपनी पोजीशन से कौन से भाव के अंदर गया है। मतलब वो फोर साइन में था लग्न कुंडली के अंदर और नवांश में इलेवन साइन में गया, तो फोर साइन से वो कितने साइन चल के गया है। तो मैं यदि इसको काउंट करता हूं तो one two three four five six seven eight, मतलब वो अपने आप से आठवें साइन के अंदर चला गया। अपने आप से आठवें साइन के अंदर जाने का मतलब है वो अष्टांशा में चला गया है। यहां पर और देखता हूं मैं, मार्स यहां पर इस जन्म कुंडली के अंदर इसी चीज को समझाने के लिए सेवन साइन में बैठा हुआ है जन्म कुंडली में, सेवन साइन में। अब मैं उसको नवांश में जाकर देखता हूं तो नवांश में वो टू साइन में चला गया। तो सेवन से टू साइन कहां पर होगा आप काउंट कर लीजिए, one two three four five six seven eight, तो वो भी अपने आप से अष्टांशा में चला गया है। अष्टांशा में जब भी जाता है तो देखिए यहां पर क्या होता है। For example Jupiter is in Cancer in birth sign and Aquarius in D nine, मैंने अभी बताया आपको। Then Jupiter is in eighth house from Cancer and indicates effect of eighth house. तो जुपिटर के ऊपर एट्थ हाउस का इफेक्ट इस पर्टिकुलर केस के अंदर होगा। इसी को दूसरी तरीके से मैं यहां पर बोल रहा हूं, any planet which goes to eighth house in D nine from sign occupied by it in D one is in ashtamsha position, जो कि यहाँ पे जुपिटर के केस में, और अष्टांशा पोजीशन उसकी खराब पोजीशन मानी जाती है जिसे निधनांशा भी बोलते हैं। मैंने प्रीवियस फर्स्ट टेक्निक में आपको बताया था। तो ये हमारी कुंडली के एन राव सर की कुंडली है, तो उसमें मैंने वहां पर भी एक्सप्लेन किया था। इनका मार्स अपने आप से अष्टांशा के अंदर चला गया है, तो इनका जो मार्स से रिलेटेड जो हाउस है उसके सिग्निफिकेशंस आपके सफर करेंगे जब भी अष्टांशा में कोई भी प्लेनेट चला जाएगा। तो इनका मार्स से रिलेटेड सिग्निफिकेशन एट्थ लॉर्ड है और सेकंड लॉर्ड है। के एन राव सर का आपको सबको बताया है कि ही इज अनमैरिड. तो देखिए जो उनका मार्स है वो अष्टांशा में गया सेवेंथ लॉर्ड, और उसकी वजह से वो अनमैरिड है, और एक तरीके से सेकंड लॉर्ड भी अष्टांशा में गया, तो जब वो अनमैरिड है तो उनकी फैमिली लाइफ भी एक आइसोलेटेड पर्सन की तरह ही होगी। नेक्स्ट देखते हैं, any planet in same sign in D nine, जो वो डी वन साइन में जिस साइन के अंदर है उसी साइन में यदि d9 के अंदर कोई भी प्लेनेट चला जाए उसे हम वर्गोत्तम बोलते ही हैं। मगर वर्गोत्तम का मतलब क्या है? वर्गोत्तम का मतलब आप ऐसा मानकर चलिए कि जो birth chart का प्लेनेट यदि वर्गोत्तम हो जाता है navamsa chart में जाकर, तो वो उसका प्लेसमेंट लग्न में कोई प्लेनेट रखा होता है वैसा माना जाता है। और लग्न में navamsa की में जब भी कोई प्लेनेट जाएगा त्रिकोण भावों में एक पांच नौ में, तो उसकी पोजीशन को हम रिलेटिवली स्ट्रॉन्ग पोजीशन मानकर चलते हैं। तो इसीलिए कहा जाता है कि वर्गोत्तम प्लेनेट बली हो जाता है। वर्गोत्तम प्लेनेट बली, बली का क्या मतलब है? यहाँ पर हम देखते हैं क्या कोई प्लेनेट वर्गोत्तम है क्या। डी वन और d9 chart के केस में यदि कोई भी प्लेनेट यदि सेम साइन में चला जाता है तो उस प्लेनेट को हम वर्गोत्तम बोलते हैं। यहाँ पर कोई दिखता है क्या? देखते हैं, जुपिटर मरकरी केतु सिक्स साइन में, तो सन भी नहीं है। इसके बाद मून आपका यहाँ पर सेवन साइन में है, इसको मून को हम देखते हैं तो सेवन साइन में हो गया। देखिए मून वर्गोत्तम हो गया इनका। तो मून वर्गोत्तम होने का मतलब क्या है? ऑल्दो ये सेवेंथ हाउस में प्लेस्ड है, मगर ये ऐसे बिहेव करेगा जैसे कि लग्न में प्लेस्ड हो। तो कोई भी प्लेनेट यदि navamsha में त्रिकोण भावों में या केंद्र भाव में प्लेस होता है तो उसकी पोजीशन को अच्छा माना जाता है। मगर यहाँ पे त्रिकोण और केंद्र में बैठा हुआ है नो डाउट, तो केंद्र में पहले से बैठा हुआ है, केंद्र से ज्यादा बेटर पोजीशन आपको त्रिकोण पोजीशन मानी जाती है। तो ये वर्गोत्तम होने की वजह से इसका प्लेसमेंट हम लग्न में कंसीडर करेंगे और ये रिलेटिवली स्ट्रोंग होगा, जो कि यदि ये वर्गोत्तम नहीं होता तो उतना स्ट्रोंग नहीं होता। तो वर्गोत्तम होने पर कोई भी प्लेनेट को आप ऐसा कंसीडर करेंगे कि नवांश की लग्न में जाकर प्लेस्ड हो गया है और नवांश के त्रिकोण में जाकर बैठने पर वो प्लेनेट की रिलेटिव पोजीशन अपने आप से स्ट्रोंगर हो जाती है। नेक्स्ट कॉम्बिनेशन देखिए, any planet which is placed in one four seven ten five nine, केंद्र और त्रिकोण हो गए। Position in D nine from its position in D one is auspicious and strong placement. अब इसको जरा ध्यान से समझें। यहाँ पे one four seven ten five nine का मतलब ये नहीं है कि वो d9 के केंद्र या त्रिकोण स्थानों में जाकर बैठ गया, नहीं, वो अपनी पोजीशन से एक चार सात दस पांच नौ में यदि d9 के अंदर जाकर बैठा हो तो वो ऑस्पिशियस पोजीशन मानी जाएगी और स्ट्रॉन्ग प्लेसमेंट माना जाएगा अपनी पोजीशन से, ना कि वो d9 के अंदर इन भावों के अंदर जाकर बैठा है। तो इसको भी हम देखते हैं एग्जाम्पल लेकर कि कोई प्लेनेट अपनी पोजीशन से जाकर बैठा है क्या।
केंद्र में या त्रिकोण में। तो जैसे हम मून को हमने देखा तो मून देखिए अपनी ही पोजीशन पे वन साइन में जाकर बैठा हुआ है, तो इसकी स्ट्रॉन्ग पोजीशन होगी। इसको बोलते हैं अपनी ही पोजीशन से वन साइन में। जो मैंने कहा था ऐसा माना जाएगा जैसे वो लग्न में बैठा हुआ है, जो भी वर्गोत्तम प्लेनेट है उसका मतलब यह है कि वो अब डी वन चार्ट में अपनी पोजीशन से उसे देखोगे तो वो अपने आप के भाव में उसी भाव में बैठा हुआ मिलेगा। तो हम ऐसा मानकर चलेंगे कि वो अपनी पोजीशन से लग्न में बैठा हुआ है। अभी मैं यहाँ पर शुक्र को देखना चाहूँ तो यहाँ पर सेवन साइन में, इसके अंदर शुक्र को हम देखते हैं तो वो किस साइन में जाकर बैठ गया देखते हैं, वो एट में, तो अपनी पोजीशन से वो दूसरे भाव में गया है, तो वो इतना स्ट्रॉन्ग प्लेसमेंट नहीं होगा। तीसरा यदि मैं मार्स को देखना चाहूं तो यहाँ पर सेवन साइन में है, तो इस कुंडली के अंदर मैं मार्स को देखता हूं तो वो टू साइन में है, तो सेवन से वो हो गया सेवन और एट, तो इसका भी प्लेसमेंट खराब हो गया, अपनी पोजीशन से आठवें भाव में जाकर बैठा है। अब मैं सैटर्न को देखूंगा, यहाँ पर नाइन साइन में है और इसके अंदर सैटर्न एट साइन में है, तो नाइन से एट में चला गया तो वो अपनी पोजीशन से बारहवें भाव में गया है, तो इसका भी प्लेसमेंट खराब ही माना जाएगा। अब मैं यहाँ पर जुपिटर को देखना चाहता हूं, गुरु को, तो इसके अंदर फोर साइन में है और इस कुंडली के अंदर गुरु आपका इलेवन साइन में है, तो यहाँ पे जुपिटर की पोजीशन भी अपनी पोजीशन से रिलेटिवली खराब भाव के अंदर है। अब मैं यहाँ पर सन को देखना चाहूंगा तो सन भी अपनी पोजीशन से बारहवें भाव के अंदर है। इसके बाद मरकरी को मैं देखना चाहूंगा तो मरकरी अपनी पोजीशन से तीसरे भाव में है। अब आप जरा इनको ध्यान से समझिएगा, के एन राव सर की कुंडली है, इनका देखिए ट्वेल्थ हाउस में ज्यादातर आठवें या बारहवें भाव के अंदर navamsha में मैक्सिमम प्लेनेट जा रहे हैं। सभी प्लेनेट मैंने आपको देखकर बताए, एक दो प्लेनेट्स को छोड़कर सभी आठवें और बारहवें भाव के अंदर प्लेसमेंट है navamsha में। तो navamsha से रिलेटेड इनके रिजल्ट आपको मालूम है, he is a unmarried person. Twelfth house isolation को रिप्रेजेंट करता है। एट्थ हाउस उस पर्टिकुलर divisional chart से रिलेटेड बैड रिजल्ट को रिप्रेजेंट करता है, उस पर्टिकुलर divisional chart से रिलेटेड। तो navamsha से रिलेटेड रिजल्ट आप अच्छी तरीके से जानते हो। तो इस तरीके से हम देखेंगे कि कोई भी प्लेनेट यदि वो divisional chart में d9 के अंदर केंद्र और त्रिकोण में यदि जाकर प्लेस्ड होता है तो उसका प्लेसमेंट बेटर माना जाता है, मगर वो यदि आपका छह आठ बारह में प्लेस्ड हो जाए तो उसका प्लेसमेंट बहुत खराब माना जाता है। तो इस पर्टिकुलर कुंडली में हमने देखा कि कोई भी प्लेनेट एक्सेप्ट टू मून आपका उसका बेटर प्लेसमेंट नहीं है। Also placement of a planet in Kendra and trine with respect to birth lagna is also considered auspicious. आप बर्थ लग्न से भी उसको केंद्र त्रिकोण में देख सकते हो। बर्थ लग्न सेवन है तो सेवन से यदि जो भी प्लेनेट केंद्र और त्रिकोण में प्लेस्ड होगा, देखिए सेवन से आपका ये बर्थ लग्न में ही रखा हुआ है मून, इसका प्लेसमेंट अच्छा है। वीनस और सन नहीं केंद्र और त्रिकोण में नहीं है, मगर जुपिटर बर्थ लग्न से त्रिकोण में पांचवें भाव में जाकर बैठा हुआ है। बाकी कोई भी प्लेनेट बेटर प्लेसमेंट नहीं है केंद्र और त्रिकोण से। मरकरी केंद्र भाव में है बर्थ लग्न से, तो आप जुपिटर और मरकरी को ठीक मान सकते हो। तो जुपिटर मरकरी का प्लेसमेंट ठीक मान रहे हैं हम, तो आपको मालूम ही है जुपिटर और मरकरी के बारे में कि वो उनका जो भी है सारा का सारा एरिया वो जुपिटर और मरकरी का है के एन राव सर का।
चाहे वो अकाउंटिंग सर्विसेज में थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर, वो भी जुपिटर और मरकरी का एरिया है, या वो उन्होंने जो भी एस्ट्रोलॉजी के अंदर जो भी काम किया, जो भी ज्ञान दिया, ज्ञान बांटा, बुद्धि का जो भी था, बुद्धिमत्ता का जो भी उपयोग किया, विजडम का जो भी उपयोग किया, वो सारा का सारा जुपिटर और मरकरी है। और जुपिटर और मरकरी का यहाँ पर कैसे रोल आया आप समझिए जरा कि जब मैं उनके navamsa chart के अंदर जाकर देखता हूँ तो जुपिटर और मरकरी उनकी बर्थ लगने से त्रिकोण भावों में जाकर या केंद्र भावों में जाकर बैठे हुए हैं। तो जब भी जो भी बर्थ लगने से भी त्रिकोण और केंद्र भावों में जाकर बैठेंगे वो ऑस्पिशियस प्लेसमेंट माना जाएगा। Any planet which is placed in six eight twelve from itself and birth lagna is very bad placement and confers bad result. कोई भी प्लेनेट अपनी पोजीशन से छह आठ बारह में चला जाए या बर्थ लगने से छह आठ बारह में चला जाए तो उसका प्लेसमेंट खराब माना जाएगा। तो हम देखते हैं कोई कौन से प्लेनेट अपनी पोजीशन से छह आठ बारह में गए हैं, तो हमने देखा ज्यादातर प्लेनेट अपनी पोजीशन से छह आठ बारह में है। आप सन को देख लीजिए, इस कुंडली में सिक्स साइन में, यहाँ पे फाइव में हो गया, अपनी पोजीशन से बारहवें भाव के अंदर चला गया। इसी तरीके से मैं यहाँ पर देखता हूँ, सपोज वीनस को देखता हूँ, यहाँ पर सेवन साइन में है और इसके अंदर एट में है, तो वो छह आठ बारह में नहीं है, मगर सैटर्न बारहवें भाव में चला गया। यहाँ पर नाइन साइन में और यहाँ पर आपके एट साइन में आ गया। मार्स हम पहले ही एक्सप्लेन कर चुके हैं, अपने भाव से आठवें भाव में जाकर बैठ गया है मार्स भी। तो इसमें जुपिटर भी हालांकि अपने भाव से आठवें भाव में बैठा है, तो एक तरीके से इसका प्लेसमेंट खराब है, मगर बर्थ लगने से भी यदि जो छह आठ बारह में जाकर बैठ जाए तो वो और भी खराब होगा। उसमें आप स्पेसिफिकली देखिए मार्स को, मार्स अपनी पोजीशन से भी आठवें भाव में है और बर्थ लगने से भी आठवें भाव में है, तो इनको मार्स से रिलेटेड सेवेंथ हाउस और सेकंड हाउस से रिलेटेड एक्सट्रीमली खराब मिले हैं। वो इनकी कुंडली पर मैंने स्पेसिफिकली इसलिए लगाकर बताया है क्योंकि ज्यादातर लोगों के पास के एन राव सर की कुंडली अवेलेबल होती है। इन सभी सूत्रों को आप अपनी कुंडली पर भी लगाएं। तो मैं फिर से इसको स्लाइटली एक बार रिपीट कर देता हूं कि आपको ये देखना है किसी भी प्लेनेट का प्लेसमेंट navamsha के अंदर वो अपनी राशि से किस राशि में जाकर बैठा हुआ है। यदि वो अपनी राशि से पहले चौथे, सातवें, दसवें, पांचवें और नौवें भाव में जाकर बैठा हुआ है navamsha के अंदर, तो वो प्लेसमेंट बेटर है। छह आठ बारह में बैठा है तो वो प्लेसमेंट बहुत ज्यादा खराब माना जाएगा। अब आप उसको बर्थ लगने से भी देखें कि बर्थ लगने से वो कौन सी साइन में जाकर बैठा हुआ है navamsha के अंदर, या साइन की बात कर रहा हूं। यदि वो बर्थ लग्न से भी यदि केंद्र और त्रिकोण में जाकर बैठा हुआ है तो उसका प्लेसमेंट बेटर माना जाएगा, मगर बर्थ लगने से वो छह आठ बारह में जाकर बैठा हुआ है तो खराब माना जाएगा। अब देखिए वो अपनी पोजीशन से भी छह आठ बारह में चला गया और बर्थ लगने से भी छह आठ बारह में चला गया, तो उसका प्लेसमेंट एक्सट्रीमली खराब हो जाएगा। जैसा कि यहां पर इनके केस में मार्स की आप देख लीजिए, मार्स अपनी पोजीशन से भी आठवें भाव पर है और बर्थ लगने से भी आठवें भाव पर चला गया, तो मार्स जिसने रिजल्ट देने थे इनको सेकंड हाउस और सेवेंथ हाउस के, तो इनकी लाइफ के अंदर सेकंड और सेवेंथ हाउस के रिजल्ट आपको पता है कि वो मिले ही नहीं है या खराब रिजल्ट मिले हैं। इस तरीके से हम इसको प्रेडिक्ट कर सकते हैं। अभी इसी सीरीज में मैं आगे बढ़ता हूं और यहां पर मैं बात करूंगा Rashi Tulya Navamsha की।
ये सब एक्चुअली नाड़ी के सूत्र हैं, जिसे हम वैदिक एस्ट्रोलॉजी वाले लोग भी यूज करते हैं, क्योंकि ये काफी सटीक बैठते हैं। Rashi Tulya Navamsha जैसे हम बनाते हैं वैसे हर एक का दशमांश का भी Rashi तुल्य दशमांश बना सकते हो, Rashi तुल्य सप्तांश बना सकते हो। ये बेसिकली ये बताता है कि आपकी जो जन्म लग्न से navamsha के अंदर वो प्लेनेट रिलेटिवली किस पोजीशन में जाकर बैठा हुआ है। इसको बनाने का तरीका क्या है वो मैं अभी बताऊंगा, बहुत आसान है और बहुत सारे ऐप में बना बनाया मिलता है। यहाँ पे क्या कहते हैं देखिए, all classics stress to use the navamsha for assessing the strength of planet. तो navamsha का जो मेन उपयोग है, दो यूज है navamsha के। पहला यूज तो है कि आपको मैरिड लाइफ किसी भी नेटिव की देखनी है तो हम navamsa chart यूज करते हैं। और दूसरा navamsa chart का जो यूज होता है वो यूज होता है किसी भी प्लेनेट की रिलेटिव स्ट्रेंथ आपको देखनी है, असेस करनी है कि डी वन चार्ट में उसकी ये असेस है, d9 के अंदर उसकी रिलेटिव स्ट्रेंथ कैसी रही, वो हम Rashi तुल्य navamsha को उसके लिए उसको भी यूज कर सकते हैं। हर एक navamsa chart को इसी चीज के लिए यूज किया जाता है कि डी वन के जो प्लेनेट की कंडीशन d9 में जाकर इंप्रूव हुई तो उसे हम अच्छा मानेंगे, खराब हुई तो हम उसे खराब मानेंगे, इसलिए यूज किया जाता है। और इसमें हम Rashi तुल्य navamsha का भी उपयोग अभी करेंगे। Any planet placed in benefic sign in navamsha are considered strong and are giver to of good result. तो navamsha में आप क्या देखते हो बेसिकली, कोई भी प्लेनेट navamsha में शुभ ग्रहों के नवांश में जाकर बैठ गया तो वो उसकी स्थिति रिलेटिवली स्ट्रांग होगी, उसके प्लेसमेंट को अच्छा मानेंगे। अब यहां पर शुभ ग्रहों के बारे में मैं आपको दो चीज क्लियर कर देता हूं। शुभ ग्रह कौन से होंगे आपके, आपकी कुंडली के लिए जो नेचुरल बेनिफिक है उनके नवांश में जाकर बैठ जाता है। तो नेचुरल बेनिफिक जुपिटर और वीनस तो अनकंडीशनल है ही, ये दो तो नेचुरल बेनिफिक अनकंडीशनल है हर हाल में। आप चंद्रमा को देख लीजिए, यदि आपके डी वन चार्ट के अंदर चंद्रमा सूर्य से 96 डिग्री से दूर है उसे भी नेचुरल बेनिफिक मानेंगे। उसके नवांश में भी यदि कोई ग्रह जाकर बैठेगा तो उसको शुभ नवांश मानेंगे। इसी तरीके से वो आपके जो फंक्शनल बेनिफिक हैं आपकी कुंडली के लिए, आप देख लीजिएगा कि आपकी कुंडली में कौन कौन से फंक्शनल बेनिफिक प्लेनेट हैं। यदि आपकी केस में वो आपकी फंक्शनल बेनिफिट के नवांश में जाकर बैठे हैं तभी भी उसको हम ऑस्पिशियस या शुभ प्लेसमेंट मानेंगे और वो स्ट्रांग होगा। तो दोनों चीजों को क्लियर कर लीजिएगा, दिमाग के अंदर कोई डाउट नहीं होना चाहिए। मैं दोनों चीजों को यहां पर मानकर चल रहा हूं कि आप अपने डी वन चार्ट में एक पहले से ही नोट कर लीजिए कि आपके कौन से तो नेचुरल शुभ ग्रह हैं, आपकी कुंडली में कौन से नेचुरल शुभ ग्रह हैं। नंबर वन, आपकी कुंडली में कौन से फंक्शनल शुभ ग्रह हैं, फंक्शनल बेनिफिक, उनकी राशियों में जो भी नवांश चार्ट के अंदर प्लेनेट जाकर बैठेगा वो आपका स्ट्रोंगर माना जाएगा। ये आप इस सूत्र को याद रखें।
Rashi Tulya Navamsha में अभी बताऊंगा सेकंड पार्ट में। तो हम क्या कहेंगे, रिलेटिव स्ट्रेंथ के लिए navamsa chart को यूज किया जाता है। आप सब लोग जो यूज करते हैं केवल इतना भर यूज करते हैं जो मैं तीन लाइन बता रहा हूं, पर उसमें भी लॉट ऑफ कंफ्यूजन है। कोई नेचुरल बेनिफिट ले लेता है, कोई फंक्शनल बेनिफिट ले लेता है, दूसरे को छोड़ देता है। तो मैं आपको क्लैरिफाई कर रहा हूं, आपको किसी भी प्लेनेट की स्ट्रेंथ देखनी है navamsa chart के अंदर कि वो डी वन चार्ट के कंपेरिजन में खराब हुआ है या अच्छा हुआ है, तो आप उसका प्लेसमेंट देखेंगे। यदि navamsa chart में वो नेचुरल बेनिफिक आपकी कुंडली में कौन है, हो सकता है बुध किसी के लिए नेचुरल बेनिफिक हो, आपके लिए ना हो। हो सकता है चंद्रमा किसी के लिए नेचुरल बेनिफिक हो, आपके लिए ना हो। तो आपकी कुंडली में जो भी प्लेनेट नेचुरल बेनिफिक है उनके साइन को हम नोट कर लें, और आपकी कुंडली में जो फंक्शनल बेनिफिक का मतलब एक पांच नाइन के जो लॉर्ड है, केंद्र त्रिकोण के लॉर्ड केवल, उन्हें नोट कर लें। उनकी राशियों में navamsha में जो भी प्लेनेट जाकर बैठेगा उसके प्लेसमेंट को आप रिलेटिवली बेटर मानेंगे और उसका प्लेसमेंट स्ट्रोंगर माना जाएगा। एक तरीके से वो अपने आप के प्लेसमेंट को जस्टिफाई करेगा बेटर वे में कि वो अच्छी जगह पर बैठा हुआ है, और इनमें नहीं बैठा हुआ उसके प्लेसमेंट को आप खराब मानकर चलेंगे। तो पर्टिकुलर हॉरोस्कोप के हिसाब से आपको देखना पड़ेगा। तो मैंने ये आपको क्लैरिफाई करने की कोशिश की है, तो मैं प्रैक्टिकल एग्जांपल से भी क्लैरिफाई करूंगा कि यहाँ पे जैसे आप समझना चाहते हैं इसके अंदर की प्लेनेट की मैं स्ट्रेंथ देखना चाहता हूं, navamsha का असली उपयोग यही है। दशा और अंतरदशाओं में कैसे रिजल्ट कोई भी प्लेनेट देगा, तो हम उसकी navamsha में स्थिति देखे बगैर कभी डिसाइड ना करें। कंडीशन ऑफ प्लेनेट इंपॉर्टेंट होता है, कंडीशन में navamsha में उसकी पोजीशन इक्वली इंपॉर्टेंट होती है कि आपके डी वन के अंदर किसी भी प्लेनेट की पोजीशन बहुत अच्छी है, एक्सोल्टेड है, मगर navamsha में वो शत्रु राशि में चला गया, डेबिलिटेड हो गया, तो वो आपको दशाओं के वैसे रिजल्ट नहीं देगा जैसे आप एक्सपेक्ट कर रहे हो। जो आप एक्सपेक्ट करोगे वैसे रिजल्ट आपको नहीं मिलने वाले हैं। तो हम देखते हैं एक एक करके प्लेनेट की मैं यहाँ पर स्थिति देखता हूं कि navamsha में उसने क्या किया, अच्छा हुआ या बुरा हुआ। तो सबसे पहले मैं देखने का तरीका समझा रहा हूं, आप समझें। इसके अंदर आप नेचुरल बेनिफिक प्लेनेट पकड़ के चले तो मून यहाँ पर नेचुरल बेनिफिक नहीं है क्योंकि सन के बहुत क्लोज है और जब तक 96 डिग्री अवे नहीं होता मून नेचुरल बेनिफिक नहीं होता। मरकरी भी नहीं है, तो नेचुरल बेनिफिक केवल वीनस और जुपिटर दो प्लेनेट हो गए। इस कुंडली के लिए फंक्शनल बेनिफिक, फंक्शनल बेनिफिक तो एक आपका लग्न लॉर्ड है वीनस, और त्रिकोण का लॉर्ड एक सैटर्न है और दूसरा त्रिकोण का लॉर्ड बुध है। तो तीन प्लेनेट हो गए, बुध, सैटर्न और आपका वीनस पहले ही आ चुका था और जुपिटर। इन चार प्लेनेट की राशियों में जो भी प्लेनेट यहां पर जाएंगे उन्हें हम बेटर मानकर चलेंगे। तो देखिए मून अपने शुक्र की राशि में है तो इसका रिलेटिव प्लेसमेंट बेटर है, यहाँ के कंपैरिजन में वो रिलेटिव पैटर्न यहाँ पे भी वो शुक्र की राशि में था, तो एक जैसे ही मान के चलिए कि जिसकी राशि में यहाँ था उसकी राशि में ही यहाँ पर बैठा हुआ है, तो इसमें कोई इंप्रूवमेंट नहीं हुआ ऐसा हम कहेंगे। जैसा डी वन में था वैसे का वैसे ही यहाँ पर ये आ रहा है। अब मून की बात कर लेते हैं। मून यहाँ पर नेचुरल बेनिफिट की, इसे फंक्शनल और नेचुरल बेनिफिट की राशि में था, यहाँ पर मून उसी में है, तो मून की पोजीशन में भी navamsha में जाकर कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं हुआ। अब मैं सैटर्न को देख लेता हूं। सैटर्न या जुपिटर की राशि के अंदर है, सैटर्न जुपिटर को न्यूट्रल मान के चलता है, तो न्यूट्रल प्लेनेट की राशि में है। और यहाँ पर हम सैटर्न को जाकर देखते हैं तो देखिए वो इस कुंडली के लिए मैलिफिक की राशि में गया है, तो ये इसका प्लेसमेंट रिलेटिवली खराब हो गया। न्यूट्रल से शत्रु भी है मार्स और वो इस कुंडली के लिए बेनिफिक भी नहीं है, तो इसका सैटर्न का प्लेसमेंट तो वीक हो गया। आप जो डी वन से उसके रिजल्ट एक्सपेक्ट कर रहे थे उसके कंपैरिजन में खराब होंगे। भाव को मैं अभी देख ही नहीं रहा हूं, भाव मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूं, उसे भी हमें देखना होता है। नॉट राशि और भाव दोनों का कॉम्बिनेशन देखकर हम डिसाइड करेंगे। अब तीसरा पार्ट अब मैं सूर्य को देखता हूं। यहाँ पर वो सन अपनी इसकी राशि में था, मरकरी की राशि में था, यहाँ पर इसकी शत्रु राशि थी, और इसके अंदर जो जाके गया है वो ओन साइन में जाकर बैठ गया है, तो ओन साइन के प्लेसमेंट को भी हम अच्छा मानकर चलेंगे, ध्यान रखिएगा। ओन साइन या एक्सोल्टेड साइन में कोई प्लेनेट जाकर बैठा हुआ है, वो कुंडली के लिए बेनिफिट नहीं भी है तभी भी उसको बेटर माना जाएगा। इसीलिए मैंने एग्जाम्पल लिया है कि जो मैंने समझाया है उसमें भी ये एक्सेप्शंस आप माइंड में रखोगे। कोई भी प्लेनेट अपनी राशि स्व राशि में या उच्च की राशि में जाकर navamsha में बढ़ता है तो उसकी पोजीशन को आप स्ट्रोंगर मानेंगे। तो यहाँ के कंपेरिजन में इसकी पोजीशन यहाँ पर स्ट्रोंगर होगी, क्योंकि यहाँ पर वो आपका न्यूट्रल साइन में बैठा था और यहाँ पर वो ओन साइन में जाकर बैठ गया। अब मरकरी का प्लेसमेंट देखेंगे, यहाँ पे एक्सोल्टेड था और मरकरी इस कुंडली में d9 chart के अंदर वो चंद्रमा की राशि में चला गया है, तो नेचुरल मैलिफिक की राशि के अंदर वो गया है, और चंद्रमा मरकरी का शत्रु भी होता है, इसलिए वो बेटर प्लेसमेंट नहीं है, उसका खराब हो गया, उच्च से वो एक शत्रु राशि में चला गया है और वो इस कुंडली के लिए नेचुरल बेनिफिक भी नहीं है प्लेनेट। इसके बाद हम बात कर लेते हैं इसमें जुपिटर की हम बात कर लेते हैं। जुपिटर यहाँ पर उच्च का है और इस कुंडली के अंदर वो बेनिफिक की साइन में गया है। इस कुंडली के लिए फंक्शनल बेनिफिक है तो बेनिफिक के साइन के अंदर गया है, और मगर वैसे वो न्यूट्रल साइन है, मगर क्योंकि यहाँ पर उच्च का था तो गया तो बेनिफिक के साइन में है, प्लेसमेंट खराब नहीं है, मगर it's not as good as it was in the D one chart. तो डी वन चार्ट के कंपैरिजन में इसका प्लेसमेंट रिलेटिवली वीक हुआ है। तो हम डी वन के रेस्पेक्ट में डी नाइन में प्लेसमेंट को देखते हैं कि डी वन में उसका प्लेसमेंट कहां था, डी नाइन में उसका प्लेसमेंट कहां पर है। जिसका डी नाइन में इंप्रूव होता है वो अच्छा रहता है। हम जैसा रिजल्ट डी वन के बेस पर एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, उसके एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, उसके कंपैरिजन में बेटर रिजल्ट आपको मिलेंगे। और जिसकी कंडीशन डी वन के कंपैरिजन में डी नाइन में खराब हो जाती है तो जब उसकी दशा आएगी तो धीरे धीरे उसकी दशा के रिजल्ट आपके एक्सपेक्टेशन के कंपैरिजन में कमजोर होते चले जाएंगे। तो यहां पर इस तरीके से देखेंगे, इसमें मैंने दो तीन चीजों को यहां पर मिक्स किया। मिक्स क्या किया, जैसे मैंने आपको एक्सोल्टेशन और ओन साइन को मैंने यहां पर ऐड कर दिया, जो एक कॉम्बिनेशन आपको बताए थे उनके ऊपर। अब हम Rashi Tulya Navamsha की बात करेंगे। तो Rashi Tulya Navamsha निकालने का बड़ा सिंपल तरीका होता है, आप मैन्युअली भी इसे कैलकुलेट कर सकते हो, किसी सॉफ्टवेयर एस्ट्रोसैज वगैरह में आसानी से जा सकते हैं। Rashi Tulya Navamsha में हमको क्या करना होता है कि आपकी जन्म कुंडली को एज इट इज रखना होता है। जन्म कुंडली के सभी प्लेनेट को हटाकर navamsha कुंडली में जिस राशि में जो प्लेनेट है उसे जन्म कुंडली में प्लेस कर देते हैं। ऐसा करने पर जो कुंडली बनती है उसे Rashi Tulya Navamsha बोलते हैं। मैंने स्टेप वन में लिखा है draw a horoscope taking birth lagna as lagna. एक होरोस्कोप बनाएंगे जिसमें बर्थ लग्न को लग्न लेकर चलेंगे। इसके बाद आप सभी राशियां रख दोगे। Now place planet planets in the sign occupied by them in D nine in the chart drawn in step one. तो आपको कुछ भी नहीं करना, लग्न कुंडली को एज इट इज रखना है, सब राशियां एज इट इज रखनी है, उनके प्लेनेट को हटा देना है और navamsha में जो प्लेनेट जिस राशि में है उसे उठाकर लग्न कुंडली में रखने पर जो बनेगा वो Rashi Tulya Navamsha होगा। यहाँ पे मैं ये बनाना बता देता हूँ Rashi Tulya Navamsha। ये नेटिव का birth chart है, एट साइन स्कॉर्पियो साइन वृश्चिक साइन की ये लग्न है आपकी, और ये birth chart है। इसके जो भी जन्म के जो भी प्लेनेट हैं जिस साइन में है वो यहाँ पर रखे हुए हैं, जैसे राहु है, सैटर्न है, ये जुपिटर है, ये सब रखे हुए हैं, ये मार्स है, इधर वीनस है। ये मैंने इसका navamsa chart बनाया। तो navamsa chart से सेवन साइन में Rashi Tulya Navamsha बनाने में आपको एक मिनट भी नहीं लगनी चाहिए। इसको मैं एज इट इज रखूंगा birth chart को, और navamsa chart में जो प्लेनेट जिस राशि में है उसे उठाकर यहां पर रख दो बस आप। जैसे मैंने देखा यहाँ पर मैं चलना शुरू हुआ, राहु सेवन साइन में navamsha में, तो इसके birth chart के सेवन साइन में राहु को रख दीजिए। तो देखते हैं हम सेवन साइन मैंने यहाँ पर राहु को रख दिया। रेड कलर से जो रख रहा हूं मैं वो navamsha के प्लेनेट है। अब वीनस यहाँ पे टेन साइन में है, वीनस को तो मैंने उठाकर देखिए वीनस को टेन साइन में रख दिया है। रेड कलर से जो आ रहा है वो मैं navamsha के प्लेनेट को टेन साइन में प्लेस कर रहा हूँ। इसके बाद आया है ट्वेल्थ साइन में मरकरी एंड मार्स, तो मैंने मरकरी और मार्स को देखिए ट्वेल्थ साइन में रख दिया है birth chart के। navamsha में जो भी प्लेनेट जिस राशि में है उसको उठाकर आपने birth chart में रख देना है। फिर देखिए सन सैटर्न एंड केतु वन साइन में है navamsha में, तो यहाँ पर मैंने birth chart में सन सैटर्न और केतु को वन साइन में प्लेस कर दिया। यहाँ पर इसके बाद जुपिटर और मून आपके सिक्स साइन में है, जुपिटर और मून को सिक्स साइन में रख दिया है। और इस तरीके से आप पुराने प्लेनेट को भूल जाइए, जो रेड रेड प्लेनेट आपको दिख रहे हैं ये आपका Rashi Tulya Navamsha बन गया।
अब Rashi Tulya Navamsha को आप बिल्कुल वैसे ही एनालाइज कर सकते हैं जैसा किसी birth chart को एनालाइज करते हैं। अब इसमें हम देखेंगे Rashi Tulya Navamsha को देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि राहु तो इसके ट्वेल्थ हाउस के अंदर जा रहा है, जुपिटर और मून इसके इलेवेंथ हाउस के अंदर है, वीनस इसके आपके थर्ड हाउस के अंदर है, मरकरी एंड मार्स इसके फिफ्थ हाउस के अंदर है, तो उसमें फिफ्थ हाउस का इन्फ्लुएंस हो गया। जबकि मरकरी और मार्स यहाँ पे देखिए छठे भाव के अंदर नजर आ रहे थे, मगर जब मैंने Rashi Tulya Navamsha बताया तो मरकरी और मार्स आपके पांचवें भाव के रिजल्ट देगा, तो इसकी पोजीशन इंप्रूव हो रही है। इस केस में इसकी पोजीशन आपकी क्या होती जा रही है, इंप्रूव नजर आ रही है। जो आपका birth chart के कंपैरिजन में, birth chart में जो प्लेनेट आपके यहाँ पर navamsha में भी कहीं जाकर बैठ गए थे। अब जैसे देखते हैं हम मार्स birth chart में आपका एट्थ हाउस में था, मगर Rashi Tulya Navamsha में वो फिफ्थ हाउस के अंदर आ गया इस पर्टिकुलर चार्ट के केस में, तो इसकी कंडीशन इंप्रूव हो गई। देखिए इसी से पता चल रहा है किसी की कंडीशन आपकी डिटोरिएट होगी, खराब होगी, और किसी की कंडीशन इंप्रूव होगी। अब देखिए किन किन की कंडीशन खराब हुई है, अब ध्यान से देखेंगे। या मैं जुपिटर की देखना चाहता हूं, ये birth chart का जुपिटर है और Rashi Tulya Navamsha में ये इलेवन साइन में चला गया है जुपिटर। तो जुपिटर यहाँ पर न्यूट्रल साइन में था और यहाँ पर आपके शत्रु राशि में चला गया है, इलेवेंथ हाउस में है, तो इलेवेंथ हाउस का प्लेसमेंट सेवेंथ हाउस के कंपैरिजन में खराब होता है, इसलिए इसका प्लेसमेंट खराब हुआ रिलेटिवली। अब आप और भी प्लेनेट देखना चाहते हो, लाइक मैं मरकरी को देखना चाहता हूं, तो birth chart में मरकरी यहाँ पर वो एक्सोल्टेड था और navamsa chart के अंदर वो नीच का हो गया है जब मैं राशि तुल्य बना रहा हूं तो, तो इसकी पोजीशन रिलेटिवली देखिए यहीं के यहीं पता चल रहा है कि इसकी पोजीशन खराब हुई है, हालांकि वो पांचवें भाव में जाकर बैठा गया है, मगर वो नीच का भी हो गया है साथ साथ में। तो इस तरीके से हम इसको Rashi Tulya Navamsha को एनालाइज करेंगे। फिर से मैं ब्रीफ में एक बार बता देता हूं कि Rashi Tulya Navamsha का क्या उपयोग है। Rashi Tulya Navamsha से हमें यह पता चलता है कि उस पर्टिकुलर प्लेनेट की पोजीशन navamsa chart के अंदर इंप्रूव हुई है या खराब हुई है। क्योंकि navamsa chart का जो बेसिक यूज आप माइंड में फिट करके ये देखें कि डी वन चार्ट के कंपैरिजन में कोई भी प्लेनेट यदि बेटर कंडीशन में हुआ है या खराब कंडीशन में हुआ है, यही देखने के लिए navamsa chart यूज होता है। जब भी दशाएं अंतरदशा आएंगी, प्लेनेट के रिजल्ट केवल डी वन चार्ट में उसके प्लेसमेंट पर डिपेंड नहीं करते, navamsha पर भी डिपेंड करते हैं। तो राशि किसी भी प्लेनेट की जो दशा है उसमें उन दोनों का इन्फ्लुएंस होता है। यदि दोनों जगह पर प्लेनेट अच्छा है तो उसकी दशा पूरी अच्छी जाएगी, एक जगह पर बेटर है दूसरी जगह पर खराब है तो दशा में चेंजेस आएंगे, आपकी पूरी दशा बेटर नहीं जाएगी। किसी भी कुंडली के अंदर राशि, Rashi Tulya Navamsha का यूज क्या है, रिलेटिव पोजीशन ऑफ प्लेनेट देखना है कि navamsha में जाकर उसकी स्थिति कैसे बनी। अब Rashi Tulya Navamsha का यह फायदा है, एक ही कुंडली के अंदर आप देख पाएंगे कि आपके प्लेनेट की कंडीशन इंप्रूव हुई है या खराब हुई है। अब जैसे मैंने बताया कि मैं डी वन चार्ट में मरकरी को देखना चाहता तो मुझे पता चला वो इलेवेंथ हाउस में उच्च का होकर बैठा हुआ है।
अब मैं उसको Rashi Tulya Navamsha में जाकर देखता हूं तो वो फिफ्थ हाउस में चला गया है, मगर वो नीच का हो गया है तो उसकी राशि नीच की राशि में चला गया है, तो रिलेटिवली पोजीशन उसकी खराब यहाँ पर हो चुकी है। अब मैं शुक्र को देखता हूं, देखिए शुक्र लग्जरी का कारक होता है, हमें मालूम है, और शुक्र यहाँ पर ओन साइन में बैठा हुआ है इसकी बर्थ कुंडली में। जब मैं इसका Rashi Tulya Navamsha देखता हूं तो शुक्र अपने आप से एक तो चौथे भाव में चला गया, देखिए ये भी साफ साफ पता चल रहा है कि अपने आप से चौथे भाव में चला गया, तो अपने आप से केंद्र स्थान में चला गया, मगर लग्न से थर्ड भाव में चला गया है। इसी से पता चल रहा है लग्न से थर्ड भाव में चला गया है, और इस लग्न से थर्ड भाव में अपनी राशि से वो मित्र राशि में ट्रांसफर हो गया है, टेन साइन के अंदर चला गया वो। अब टेन साइन यहां पर देखिए इस पर्टिकुलर कुंडली के लिए ये मैलिफिक प्लेनेट है सैटर्न, तो मैलिफिक प्लेनेट की राशि के अंदर चला गया है। इस कुंडली की बात कर रहा हूं मैं, वीनस की बात नहीं कर रहा हूं। इस कुंडली के लिए मैलिफिक प्लेनेट की राशि में चला गया है। शुभ ग्रह तीसरे भाव में जाकर वैसे भी अच्छे रिजल्ट नहीं देता, तो यहां पर इसका जो प्लेसमेंट है रिलेटिवली पुअर हो चुका है, ये हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं। मार्स की मैं बात कर लेता हूं कि मार्स इसकी जन्म कुंडली में देखिए शत्रु राशि में, मरकरी की राशि में था, आठवें भाव में था, लग्न से आठवें भाव में था। अब मैं इसको Rashi Tulya Navamsha में देखता हूं तो देखिए अपनी मित्र राशि में मार्स आकर बैठ गया है, त्रिकोण में आकर मार्स आकर बैठ गया है, लग्न से भी त्रिकोण में है। और यदि मैं इसको अपनी रिलेटिव पोजीशन से देखूं तो 12 11 10 में, तो इसका कितना स्ट्रॉन्ग प्लेसमेंट हो गया है, रिलेटिव पोजीशन में इतना स्ट्रॉन्ग प्लेसमेंट हो गया है, तो navamsha के अंदर ये बहुत अच्छी स्थिति में चला गया है। तो मार्स के जितने खराब रिजल्ट आप एक्सपेक्ट कर रहे थे उतने खराब रिजल्ट नहीं मिलेंगे। इस तरीके से हम Rashi Tulya Navamsha का उपयोग करेंगे। तो Rashi Tulya Navamsha हो या इसकी जितनी भी टेक्निक्स मैं आपको बता रहा हूं वो सभी की सभी टेक्निक्स केवल ये देखने के काम में आती हैं कि वो प्लेनेट की कंडीशन navamsa chart के अंदर इंप्रूव हुई है या नहीं इंप्रूव हुई है। मैंने जितने भी तरीके बताए हैं वो केवल यही देखने के तरीके हैं। आपको जो भी इनमें सुटेबल लगता है उसे आप यूज कर सकते हो। अलग अलग लोग अलग अलग चीजों को यूज करते हैं। इसका एक अपोजिट concept भी यूज किया जाता है जिसे हम navamsha तुल्य राशि बोलते हैं। This chart is useful in assessing the potential and promise of a horoscope. We can apply all standard astrological principles on this chart. The recast chart shows permanent potential. मतलब क्या है कि जब navamsha तुल्य राशि आप बनाते हैं तो उसके अंदर जो चार्ट बनेगा उसके बेसिस पर भी आप सारी की सारी प्रेडिक्शन दे सकते हैं एक पर्सन के बारे में। जैसा birth chart जो प्रेडिक्शन देने में काम आता है, navamsha तुल्य राशि भी वही प्रेडिक्शन देने में काम आता है। इसका उपयोग बहुत कम होता है, पर भी मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूं कि navamsha तुल्य राशि का मतलब क्या है। ये बिल्कुल Rashi Tulya Navamsha से अपोजिट है।
आपको क्या करना है, यहाँ पर अब नवांश कुंडली की लग्न लेकर आप एक कुंडली बना लेंगे। ये नवांश कुंडली की लग्न सेवन है तो सेवन साइन की आप एक कुंडली बनाएंगे। अब आप जो लग्न कुंडली में जो प्लेनेट जिन राशियों में उन्हें उठाकर यहां पर प्लेस करने पर जो कुंडली बनेगी उसे नवांश तुल्य राशि बोलेंगे। Rashi Tulya Navamsha में हम क्या कर रहे थे, लग्न कुंडली बना रहे थे और नवांश के ग्रहों को उन्हीं राशियों में जिन राशियों में वो नवांश में है यहां पर प्लेस कर रहे थे, उसको हमने Rashi Tulya Navamsha बोला था। और नवांश तुल्य राशि में जस्ट उल्टा कर रहे हैं हम कि नवांश कुंडली को बना लिया आपने, उसी को कुंडली मानकर birth chart D1 कुंडली में जो प्लेनेट जिस राशि में है उसे नवांश कुंडली में ले जाकर रखने पर जो मिलेगा वो नवांश तुल्य राशि होगी। और उसको आप जैसे किसी भी एक birth chart को हम एनालाइज करते हैं उस तरीके से एनालाइज करके उसके रिजल्ट के बारे में आप जान सकते हो। मगर यहां पर आपको ये ध्यान रखना है, केवल यहाँ प्लेनेट की कंडीशंस वगैरह को हम देखते हैं बस कि प्लेनेट बेटर कंडीशन में हुआ है या खराब कंडीशन में हुआ है, क्योंकि रिजल्ट तो दशाओं और बाकी अंतरदशाओं पर ही डिपेंड करेंगे। और दशा और अंतरदशाओं को हम divisional chart पर भी लगा सकते हैं, दशा और अंतरदशाओं को हम birth chart पर भी लगा सकते हैं। तो उम्मीद है आपको यहां तक का टॉपिक समझ में आया होगा। आपको आज की क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में आप जरूर कमेंट करिएगा, आपके कमेंट्स का हमेशा इंतजार रहता है। नमस्कार, धन्यवाद।